हेलो फ्रेंड्स, आज हम Xerox work centre 7556 colour machine में एक प्रॉब्लम आ रहा है, वो चेक करेंगे। इसमें प्रॉब्लम आ रहा है मैजेंटा येलो साइन के ऐसे धब्बे मार रहा है। हमने Drum Change करके भी देख लिया है, ड्रम का नहीं है फॉल्ट, पीसीआर का भी नहीं है। तो हम IBT belt खोल के चेक करेंगे, उसके सेंसर को साफ़ करेंगे और अंदर के रोलर। सबसे पहले हम कवर खोलेंगे और IBT cleaning blade को लूज़ कर लेंगे और इसे बाहर निकाल लेंगे। इसके बाद लीवर को रिलीज़ करेंगे और ड्रम्स को रिलीज़ करेंगे। IBT का लीवर है अप डाउन करने का, इसे निकाल लेंगे। साइड का फिक्सिंग यूनिट खोल लेंगे। इसमें ये ब्रैकेट है, इसे ट्विस्ट करके हम बाहर निकाल लेंगे। और इस साइड से लॉक होता है, वो लॉक निकाल के हम इस स्टॉपर को भी निकाल लेंगे। इसके बाद फिक्सिंग यूनिट खोल लेंगे। उसके बाद IBT को लॉक करने की दो साइड में पट्टियाँ है, इसके दोनों स्क्रू और इस पट्टी को निकालेंगे। यहाँ पर एक स्क्रू है और इस पट्टी को भी निकालेंगे। उसके बाद ये लीवर को बाहर खींचना है और IBT belt को हाफ बाहर निकालना है। उसके बाद ये इसका हैंडल है और यहाँ पे एक हैंडल है, दोनों हैंडल को पकड़ के हम बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद ये एक स्क्रू ब्रैकेट का स्क्रू। इसके बाद ये साइड में प्लास्टिक का ब्रैकेट है, इसे खोल लेना है। इसके अंदर जो रोलर होता है इसे बाहर निकालने के बाद ये रोलर नीचे ब्रैकेट में फंसा होता है। ये देखिए, ये बाहर निकल गया। इस पे जो येलो कलर लगा है ये हमें साफ़ करना है। ये कलर बहुत ज़्यादा उड़ रहा है, इसलिए IBT belt के अंदर जाके ये जमा हो गया है। हमें ये सब साफ़ करना होगा। देखिए, ये IBT belt हमारी ITB belt निकल गई है। इसके बाद स्टील की जितनी भी रॉड्स दिख रही है इस पे कलर जमा है, येलो कलर देखिए, इसी वजह से ये धब्बे आ रहे हैं। इसे हमें अल्कोहल से साफ़ कर लेना है, कॉटन की मदद से, कपास की मदद से। ये देखिए, अल्कोहल या पेट्रोल से ये साफ़ हो जाएगा। कितनी आसानी से साफ़ हो रहा है देखिए। स्टील की रॉड्स को सिर्फ पेट्रोल से साफ़ करना है, बाकी दूसरे जो ब्लैक कलर के रोलर दिख रहे हैं इसे अल्कोहल से साफ़ करना है। ये चार जो स्टील की छोटी रॉड है ये ITB belt को हमारे चारों ड्रम पे टच करती है और उस पर से टोनर उठाती है। इसी पे कलर आने की वजह से ये धब्बे आ रहे हैं हमारे प्रिंट में, इसे अच्छे से साफ़ कर लेंगे पूरे यूनिट को। ये जिस साइड से प्लास्टिक का हैंडल है उस साइड से हमें ये सिल्वर है, ये सेंसर है IBT belt का चमकीला, ये नीचे साइड से जाना चाहिए। अगर इस साइड से डाल रहे हैं हम प्लास्टिक हैंडल से तो ये नीचे जाना चाहिए।
उल्टी सीधी नहीं चलती ना, रोटेशन का वो चेंज उसको मालूम पड़ना ना।
हाँ, ये वाला मुंह नीचे जाएगा।
ये बेयरिंग का ब्रैकेट है, एक मिनट इसको इधर से बताना, ये यहाँ पे बेयरिंग ये है ना, यहाँ पे लंबा स्क्रू लगेगा। हाँ, ये गार्ड पट्टी है, यहाँ पे दोनों खांचों में हाँ पलटा लो सर, ये स्क्रू गार्ड पट्टी का है। चल
इसका सेंसर कहाँ रहता है IBT का?
ये है ना,
ठीक है,
हाँ शायद हो सकता कूलिंग के लिए। चालू है कि बंद है?
चलो कंटिन्यू चलो।
मेटल का ये साइड से।
IBT belt fit करने के बाद हम इसके सामने के जितने भी IBT belt के क्लीनिंग ब्लेड लगा देंगे, उसका लीवर का स्क्रू लगा देंगे। इसके बाद हम मशीन चालू करेंगे। मशीन चालू होने में थोड़ा टाइम लेती है, 10 से 15 मिनट। उसके बाद मैं आपको प्रिंट बताता हूँ। मशीन चालू करने के बाद हम एक सैंपल प्रिंट देंगे। प्रिंट आ गई है, इसमें कोई भी डॉट्स नहीं आए हैं। एक प्रिंट और देंगे हम, एक दो प्रिंट और देंगे। यहाँ पे कोई भी डॉट्स नहीं है। अब हम और दूसरी प्रिंट देंगे। ये हमारी दूसरी प्रिंट आ गई है। ये पहली वाली प्रिंट है, हम इसे ऊपर रख लेंगे साफ दिखने के लिए। यहाँ देखिए, ये पुरानी प्रिंट है जिस पे रेड और येलो डॉट्स थे। ये देखिए नई प्रिंट है, इस पे कुछ भी नहीं है। अगर ऐसे Drum Change करने के बाद भी आपको डॉट्स आते हैं तो ITB belt को साफ़ करने पे ये सारे डॉट्स, ये धब्बे सब चले जाएंगे। ऐसे ही वीडियोस के लिए मेरे चैनल baba fix को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.